नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताएँगे breast cyst के बारे में, महिलाओं के स्तन में गांठ बन जाने के बारे में। आपको breast cyst की बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताएँगे। आपको बताएँगे स्तन में गांठ हो जाने का क्या कारण है। आपको इसके symptoms, लक्षणों के बारे में बताएँगे। अभी जो चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यह महिलाओं को होने वाला एक रोग है, महिलाओं को होने वाली एक बीमारी है। महिलाओं के स्तन में ये गांठ बन जाती है। ये गांठें एक तरल पदार्थ से भरी हुई थैली के रूप में, गांठ के रूप में बन जाती है। ये दोनों ब्रेस्ट में हो सकती हैं और एक ब्रेस्ट में एक से ज्यादा भी हो सकती हैं। इनमें कभी-कभी दर्द भी हो सकता है और कभी-कभी दर्द भी नहीं हो सकता है। कभी दर्द इतना तीव्र होता है कि महिला बेचैन हो जाती है, दर्द के मारे वह चिल्लाने लगती है। इतना ज़्यादा तीव्र दर्द भी होता है। यह कोई कैंसर का कारण नहीं बनती है। जब किसी को breast cyst हो जाती है तो महिलाएँ डरने लगती हैं कि कहीं उनको breast cancer तो नहीं हो गया है, जबकि ऐसा नहीं होता है। ये breast cancer का कारण नहीं बनती हैं। महिलाओं के स्तन में गांठ की समस्या अधिकतर मेनोपॉज की समस्या से पहले होती है। ये किसी भी एज में हो सकती है, महिलाओं को कभी भी हो सकती है। देखा जाता है कि मेनोपॉज से पहले इसकी समस्या हो सकती है, यानी 30 से 40 वर्ष की एज में यह समस्या अधिक हो सकती है। और यह कभी-कभी यंग एज की लड़कियों को भी हो सकती है, यह 20 साल से ऊपर की लड़कियों को भी इसकी समस्या हो सकती है। दोस्तों मोनोपोज से पहले इसकी समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। symptoms हो सकते हैं, क्या लक्षण हो सकते हैं जब किसी को breast cyst की समस्या होती है। उनके ब्रेस्ट में दर्द होता है, दर्द तीव्र भी हो सकता है और दर्द हल्का हल्का भी बना रह सकता है। ये गांठ जब हो जाती है तो ये गांठ कभी-कभी सॉफ्ट भी होती हैं, यानी कि मुलायम होती हैं, छूने से आपको ये दबती हुई महसूस होंगी, ऐसा लगेगा जैसे इसके अंदर कोई तरल पदार्थ भरा हुआ है। और कहीं कहीं पर ये गांठ बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा कठोर हो जाती हैं और दर्द करती हैं। और दबाने से ये गांठ दबती नहीं है, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती हैं। ये गांठ आपके दोनों ब्रेस्ट में हो सकती हैं, एक ब्रेस्ट में हो सकती है और एक ब्रेस्ट में एक से ज़्यादा भी हो सकती हैं। स्तन की गांठें विशेष तौर से पीरियड्स के समय बढ़ जाती हैं, यानी कि पीरियड्स के समय इन गांठों का आकार बढ़ जाता है और पीरियड्स समाप्त होने के बाद इनका आकार नॉर्मल रेंज में आ जाता है। आपको यह समस्या विशेष तौर से देखी जा सकती है। breast cyst होने का क्या कारण है? यह समस्या अधिकतर हार्मोन्स डिसऑर्डर होने की वजह से देखी जाती है। हार्मोन्स डिसऑर्डर होने की वजह से महिलाओं को breast cyst की समस्या हो सकती है। वैसे तो breast cyst होने के कई सारे कारण होते हैं, बहुत से कारण हैं जिनके कारण महिलाओं को breast cyst की समस्या हो जाती है। वे महिलाएँ जो हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी का इस्तेमाल ज़्यादा करती हैं उनको भी breast cyst होने के चांस बहुत अधिक रहते हैं। स्तन में, ब्रेस्ट में चोट लग जाने से भी कभी-कभी स्तन के अंदर गांठ बन जाती है। टिश्यू की अधिक मात्रा हो जाने पर, टिश्यू अधिक डेवलपमेंट हो जाने पर वे स्तन के रूप में यानी कि गांठ के रूप में वहां पर एक आकार बना लेते हैं, जिनके कारण महिलाओं को गांठ की समस्या हो सकती है। ये कारण हो सकते हैं महिलाओं को breast cyst होने के। जब कभी किसी को भी breast cyst महिलाओं के स्तन में गांठ हो जाती है, यंग एज की लड़कियों के स्तन में गांठ हो जाती है, तब आपको कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए इसके बारे में अब आपको बताते हैं। दोस्तों, आपको जब कभी भी breast cyst की समस्या हो जाती है तब आपको उस समय पहली और बेस्ट मेडिसिन लेनी चाहिए कोनियम मेटालिकम वन एम। दोस्तों, कोनियम मैक वन एम आपको जरूर लेनी चाहिए, इफेक्टेड मेडिसिन है। आपको कोनियम वन एम की एक डोज जीभ पर डालनी चाहिए और फिर आपको पंद्रह दिन बाद फिर से एक बार रिपीट करनी चाहिए। ये मेडिसिन लेने से आपके breast cyst की समस्या धीरे धीरे ठीक हो जाती है। कोनियम मैक एक इफेक्टेड मेडिसिन है, आपके स्तन की गांठों को जल्दी ही ठीक कर देती है बिना किसी साइड इफेक्ट के। जब महिलाओं के स्तन की गांठें बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती हैं, दर्द करती हैं और इसके कारण महिलाओं को चक्कर आने की समस्या हो जाती है। महिला जैसे ही खड़ी होती है, चलने के लिए चक्कर आ जाते हैं, आंखों के सामने अंधेरापन आ जाता है, तब आपको कोनियम मेटालिकम जरूर लेनी चाहिए। और वैसे तो आपको कोनियम मेटालिकम की एक डोज लेनी ही चाहिए, यह स्तन की गांठों के लिए एक बेस्ट मेडिसिन है, आपको इसकी एक डोज आपको जरूर लेनी चाहिए। अगली मेडिसिन है स्क्रोफुलेरिया नोडेसा क्यू। तो मर्डिंगचर लेना है, इफेक्टेड मेडिसिन है। यह मेडिसिन स्तन की गांठ के लिए एक स्पेशल मेडिसिन है। जब कहीं भी अगर आपके शरीर में ग्लैंड बढ़ जाती है, ग्लैंड में वृद्धि हो जाती है, उस समय आपको स्क्रोफुलेरिया नोडेसा क्यू मर्डिंगचर जरूर लेना चाहिए, इफेक्टेड मेडिसिन है। दोस्तों, पुरानी से पुरानी आपकी सिस्ट की समस्या दूर हो जाती है। यह महिलाओं के स्तन की गांठ की एक स्पेशल दवाई है, आपको जरूर लेनी चाहिए। जब भी अगर आपके ग्लैंड बढ़ जाती हैं, जिसके कारण आपको वृद्धि हो जाने से गांठ बन जाती है, आपको उस समय ये मेडिसिन जरूर लेनी चाहिए। दोस्तों, यह मेडिसिन आपके स्प्लीन पर भी वर्क करती है और आपके यकृत पर भी वर्क करती है, जिससे कि आपकी समस्त समस्या दूर हो जाती है। आपको इसकी 10-10 बूंद दिन में तीन बार आधे कप ताजे पानी में डालकर लेनी चाहिए। आपको यह मेडिसिन मात्र कुछ ही दिन यूज करनी है, लगातार लेनी है और यह मेडिसिन आपकी breast cyst की समस्या दूर कर देती है, इफेक्टेड मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन है calcarea fluor six X. Calcarea fluor six X best homeopathic medicine. जब आपकी ब्रेस्ट में बहुत ज़्यादा हार्ड कठोर गांठ हो जाती है, बहुत ज़्यादा क्रोनिक पुरानी समस्या हो गई है, जिसकी वजह से आपकी हार्ड और कठोर गांठ बन गई है, उसको आप उस समय जरूर लेने चाहिए। आपके लिए यह इफेक्टेड मेडिसिन है, आपकी breast cyst की समस्या दूर हो जाती है। दोस्तों, जब अगर आपके दोनों ही ब्रेस्ट में या फिर एक ब्रेस्ट में एक से ज़्यादा गांठ बन जाती है, आपको बहुत ज़्यादा मेडिसिन ले चुके होते हैं, आप बहुत ज़्यादा मेडिसिन खा चुके होते हैं, लेकिन आपकी समस्या दूर नहीं होती है, उस समय आपको calcarea fluor six X medicine जरूर लेनी चाहिए। आपको इसकी पाँच पाँच गोली दिन में तीन बार यूज करनी चाहिए। आपको ये तीनों मेडिसिन जरूर लेनी चाहिए, आपकी यह breast cyst की समस्या, स्तन की गांठों की समस्या दूर हो जाती है। अगर आप ये मेडिसिन ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हैं तो हमने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, आप उस लिंक को खोलकर इस मेडिसिन को ऑर्डर कर सकते हैं। आपको breast cyst, स्तन की गांठों की और अधिक जानकारी चाहिए तब आप हमारी वेबसाइट परिउपचार डॉट कॉम पर देख सकते हैं। हमने डिस्क्रिप्शन में अपनी वेबसाइट की लिंक दे रखी है। अगर आप हमसे डायरेक्ट भी कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर आप हमें एसएमएस कर सकते हैं। आप हमें एसएमएस कर कर अपनी समस्या बता सकते हैं। हम आपके एसएमएस का आपको रिप्लाई जरूर देंगे, आपको इसका समाधान बताएंगे। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। शेयर करना इस दोस्तों इसलिए क्योंकि यह वीडियो उन महिलाओं के लिए, उन लड़कियों के लिए इफेक्टेड हो जाए जिसकी वजह से वे बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं, breast cyst की समस्या उनकी दूर नहीं हो रही है। यह वीडियो उनको breast cyst से हमेशा के लिए छुटकारा दिला देगी।